हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे जैमिनी राशि mithun rashi के बारे में और क्या उपाय किए जाएं दिसंबर के महीने के। साल का अंतिम महीना है, यदि हम इसके लिए कुछ विशेष उपाय करेंगे तो हमारे जीवन में ईश्वर कृपा से कहीं ना कहीं कुछ विशेष शुभ लाभ की प्राप्ति अवश्य होगी। ये जीवन है, अच्छा अच्छा करने से जीवन में कुछ अच्छाई अवश्य आती है। आपकी राशि के कुछ संबंध से संबंधित ही हम कुछ ऐसे दैवीय उपाय बताते हैं कि जिससे दर्शकों को कहीं ना कहीं परिवर्तन आपको ज़रूर आएगा। अब जैसे बहुत लोगों की पुकारती राशि ये होती है, बहुत लोगों के जन्म अक्षर से ये राशि होती है, बहुत लोगों की डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ये राशि बनती है। तो जिनकी भी ये राशि बनती है वो अपनी राशि से संबंधित ये उपाय ज़रूर कीजिएगा। राशिफल में कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न आपको हो जाता था, इसीलिए हम उपाय की तरफ अपना पुनः फोकस दोबारा से करके आपको सारी चीज़ें बताने लगे हैं। अब देखो, दिसंबर का महीना बड़ा कीमती महीना होता है। अंत समय जब आता है, जब फसल पकती है तो बहुत ज़्यादा गौर और निगरानी की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार से ये साल का 365 दिनों में हम पहुंच गए हैं। इन दिनों में यदि हम अपने जीवन के लिए कुछ बेहतरीन करने के लिए कुछ अच्छे उपाय कर लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। इस महीने कुछ ग्रह भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं, वो भी जान लेते हैं। 6 दिसंबर को आपका राशि का स्वामी ग्रह जो है वो बुध है, है ना, मरकरी है। तो 6 दिसंबर को बुध भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं, वृश्चिक राशि में जा रहे हैं। छब्बीस दिसंबर को पुनः फिर बुध राशि परिवर्तन करेंगे, धनु में जाएंगे। यानी कि तकरीबन 20 दिन बुध जो हैं वो वृश्चिक के रहेंगे, फिर धनु के हो जाएंगे। 16 दिसंबर को शुक्र मकर राशि में पदार्पण करेंगे। 17 दिसंबर को सूर्य धनु राशि में जाएंगे और 26 दिसंबर को मंगल वृश्चिक राशि में चले जाएंगे। यानी कि फिलहाल मंगल जो हैं वो तुला राशि के चल रहे हैं। अब ये ग्रहों का बदलाव हमारे जीवन में कुछ बदलाव तो लेकर के ज़रूर आता है, लेकिन मेरे दर्शकों ये सभी के लिए शुभ नहीं हो सकता।
और ये बदलाव सभी के लिए अशुभ नहीं हो सकता। इसी, इसीलिए प्रतिदिन के राशिफल में सभी के लिए एक सी बात कह पाना संभव सा नज़र नहीं आता। तो बीच का रास्ता है कि हम उपायों की तरफ ध्यान दें, चाहे हमारे लिए अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन यदि हम अपने अच्छे के लिए उपाय करेंगे तो अच्छा ही होगा। आइए अब हम उपायों से की बात करने से पहले कुछ दिसंबर की ऐसी तारीखें बताते हैं जो कहीं ना कहीं आपकी राशि पर अशुभ प्रभाव छोड़ सकती हैं, जिसके लिए कुछ आपको ध्यान रखना है। तारीखें ध्यान रखें, 10 दिसंबर, 19 दिसंबर, 20 दिसंबर, 28 दिसंबर और 30 दिसंबर। ये तारीखें कुछ निष्ठ फल लेकर के आ सकती हैं जेमिनी राशि के लिए। इन दिनों में हमें उन, उन खास तौर से उन तारीखों की प्रातःकाल एक सावधानी बरतें। सुबह सुबह उठते ही अपने इष्ट का ध्यान करें, अपने बुजुर्गों से आशीर्वाद लें और कोई हरी चीज़ का दर्शन करें, तो इन तारीखों का जो निष्ठ फल है वो नष्ट हो जाएगा, उसका कुप्रभाव आपके ऊपर नहीं आएगा। दूसरी बात, जब घर से बाहर निकलें 11 बार ओम का उच्चारण करके निकलें, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। या जिस मज़हब, जिस धर्म को आप मानते हैं, आपके यहाँ जो भी पवित्र चीज़ आप पढ़ते हैं, शुद्ध यानी कि होली, उस चीज़ को आप बोल करके घर से बाहर पैर निकालें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब राशि आपकी जेमिनी है, mithun है, आपकी राशि के स्वामी बुध हैं और हमें दिसंबर में कितने बुधवार मिल रहे हैं? 4 बुधवार मिल रहे हैं। 4 तारीख का बुधवार है, 11 तारीख का, 11 दिसंबर का बुधवार है, 18 दिसंबर का बुधवार है और 25 दिसंबर का बुधवार है। इन तारीखों में हमें कुछ विशेष उपाय करने हैं। बहुत ही अच्छा उपाय बता रहा हूँ और मैंने कहा भी था कि दिसंबर महीने के कुछ अद्भुत उपाय होंगे, आपको करने चाहिए। उपाय नंबर 1 कि हमें हरे रंग का वस्त्र बुआ को, बहन को, चाहे कज़न सिस्टर हो या कोई भी हो, बुआ जी हो, आपकी कज़न सिस्टर हो या सिस्टर हो, साली हो, इन्हें हरे रंग का कोई वस्त्र अगर दिला सकते हैं तो कोई ना कोई हरे रंग का गिफ्ट या हरे रंग का वस्त्र ज़रूर दीजिएगा। और भाई बुआ जी से तो आशीर्वाद ही मिलता है, हर घर में बुआ होती है और कहीं बुआ ना हो, बुआ ना हो तो बहन तो होती होती है, कज़न सिस्टर होती है, कोई मुंह बोली बहन होती है, या फिर किसी दुर्गा मंदिर में हरे रंग का कोई भी, चाहे हरे रंग की चूड़ी हो, हरे रंग का रिबन हो, हरे रंग का कोई वस्त्र हो, हरे रंग का कोई टॉवल हो, या किसी दुर्गा मंदिर में आप दे सकते हैं। ऐसा आपको कितने बुधवार करना है? 4 बुधवार आपके पास हैं, किन्हीं भी 2 बुधवारों में आप कर लीजिएगा, आपकी राशि के ऊपर दैवीय प्रभाव आएगा। और जब आप ये वस्त्र दें तो मन ही मन एक चीज़ बोल दें बस, ओम बुधाय नमः, इतना तो हम बोल ही सकते हैं, ओम बुधाय नमः बोल करके दें।
जो मंत्र शक्ति में विश्वास नहीं रखते वो केवल दान दे दें, ऐसी चीज़ों को भेंट कर दें। आगे बढ़ते हैं। आपके निकटतम कहीं पर भी कोई गौशाला हो, गौशाला की पहले ग्यारह परिक्रमाएं करें बुधवार के दिन, चाहे सुबह करें, दोपहर करें, शाम करें, जब भी जिसको जैसा टाइम मिले, गौशाला की ग्यारह परिक्रमाएं करें। देखो दिसंबर का महीना अंतिम है और ये ज़रूर कीजिएगा। और जनवरी के भी विशेष उपाय बताऊंगा। First impression is the last impression, ज़रूर करना। तो गौशाला की ग्यारह परिक्रमाएं करें और उसके बाद हरा चारा। अब बुध का जो रंग होता है वो हरा होता है, हरे रंग में बुध वास करते हैं। हरा चारा गौशाला में जितना भी आप बीस, तीस, सौ, पचास, दो सौ रुपया का आप गौ माता को की सेवा कर सकते हैं, आप ज़रूर कीजिए। अब यहाँ एक बात बनती है, बहुत लोग कहेंगे हमारे यहाँ गौशाला नहीं है। ऐसा होता भी है कि बहुत जगह गौशाला नहीं होती है। इसकी एवज में क्या करें, हरा चारा हर शहर में मिलता है और हर शहर में ऐसी गायें मिल जाती हैं जो यदा कदा किसी चौक पर, चौराहे पर रहती हैं। तो मेरे दर्शकों, मेरे साधकों, चाहे एक बुधवार ये करें आप, पूरे विश्व में, पूरे देश में हमारी आवाज़ पहुंच रही है। एक बुधवार करने से कोई चार तारीख को कर ले, कोई अट्ठारह को कर ले, कोई ग्यारह को कर ले, कोई पच्चीस को कर ले, कम से कम इस बहाने उस दिन गौ मैया को आ, की सेवा तो आपसे हो जाए। भाई ना होने से तो बेटर है ना, बेटर देन नथिंग। तो आप ज़रूर ऐसा करिएगा, बहुत ही आपको बहुत लाभ मिलेगा ऐसा करने से। और यदि कोई कहे कि भाई हमारे यहाँ गाय नहीं, ऐसा हम कर सकते हैं, नहीं गाय देखती है, तो कम से कम 600 ग्राम, क्योंकि बुध की जो संख्या है तीन और छः, मतलब राशि जो होती है बुध को दो राशि प्राप्त होती हैं बारह राशियों में, तीसरे नंबर की आपकी राशि जेमिनी और छठे नंबर की कन्या राशि वर्गो। तो 300 ग्राम या 600 ग्राम हरे रंग की दाल को बॉईल कर लें, जो साबुत मूंग की दाल आती है, बॉयल की हुई दाल, और इतनी बॉयल ना करें कि वो बिल्कुल गल जाए, हल्की फुल्की नम सी कर लें, या रात्रि में गर्म पानी में उसको भिगो दें, रात्रि में गर्म पानी में भिगो दें 300 या 600 ग्राम, और सुबह वो पक्षियों को डालें। ऐसा तो हम चार के चार बुधवार कर सकते हैं, ऐसे तो हम हर जीवन के हर बुधवार भी कर सकते हैं। करके देखिए जनाब, आप 300 ग्राम ले लें। अब बहुत लोग ऐसे भी हैं, देखो कहते हैं साहब अब आजकल दालें सौ डेढ़ सौ रुपया किलो से कम नहीं है, तो बहुत लोगों के लिए थोड़ा ऐसे नहीं अभी हो जाता है कि भाई नहीं हम इतना नहीं कर सकते, तो कम से कम तीन मुट्ठी दाल ले लें। तीन मुट्ठी तो हम ले सकते हैं ना, एक मुट्ठी, दो मुट्ठी, तीन मुट्ठी। तो तीन मुट्ठी दाल गर्म पानी में भिगो करके हम पक्षियों को डालें, आपकी राशि तीसरे नंबर पर वास करती है।
और यदि संभव हो सके परवल की सब्जी, अगर आप परवल सब्जी को जानते हैं तो परवल की सब्जी बनाएं और पूरी बनाएं। कम से कम तीन बैगर्स को, तीन किसी भी अनजान अपरिचित व्यक्तियों को आप खिलाएं। बैगर्स जो होते हैं कहीं ना कहीं जब हम उन्हें कुछ देते हैं तो वो लेते ही हैं, तो तीन तीन या पाँच पाँच पूरी, या पूरी आपकी इच्छा है, दो रख लें, चार रख लें, पाँच रख लें, जितने भी रख लें, लेकिन परवल की सब्जी, परवल की सब्जी हो और पूरी हो, ये आप ज़रूर बुधवार के दिन मन ही मन बुम बुधाय नमः या ओम बुधाय नमः बोल करके किसी को भी खिलाइए, पेट भरिएगा, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ईश्वर की कृपा से आपके समस्त कार्य संकट दूर होंगे। एक उपाय और जाने, भगवान श्री गणपति का गणेश नाशन स्तोत्र होता है, तो पहला बुधवार चार दिसंबर और अंतिम बुधवार पच्चीस दिसंबर, पहले बुधवार को या अंतिम बुधवार को गणेश संकट नाशन स्तोत्र के ग्यारह पाठ आप लोग ज़रूर करिएगा, बहुत बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। और चारों बुधवारों में संभव हो सके ताज़ा पत्ता किसी पेड़ का तोड़ करके आप अपनी जेब में, पॉकेट में ज़रूर रखिएगा। और हमने अपनी एक वीडियो में बताया था कि तीन पेड़ों के पत्ते तोड़ करके छोटे-छोटे नहाते समय अपने पानी में डाल लेना चाहिए और उस जल से हमें प्रतिदिन स्नान करना चाहिए। तो ख़ास तौर से बुधवार के दिन तीन पेड़ों के पत्ते तोड़ करके, कि आपकी राशि तीसरे नंबर पर है, आपके लिए तो सोने पे सुहागा, तीन पेड़ों के पत्ते तोड़ें सुबह सुबह और उसे पानी में डालें और फिर उसका स्नान करें। ऐसा आप चार तारीख को, ग्यारह तारीख को, अठारह तारीख को, पच्चीस तारीख को भी कर सकते हैं, आपको इससे बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और यदि आपके घर में दो चार लोगों की ये mithuun rashi है, जैमिनी राशि है, तो किसी बर्तन में पत्ते डाल लें और उसी बर्तन का पानी दो चार जगह अपने मेन पानी में डाल करके भी स्नान कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये बिल्कुल आसान उपाय हैं, दैवीय उपाय हैं, आप ज़रूर करिए। हमारे ये कार्यक्रम अन्य मज़हब, अन्य प्रांत प्रांत से, अन्य समुदाय के लोग भी देखते हैं, तो उनमें से जैसे पत्ते वाला उपाय आप लोग कर सकते हैं। और एक उपाय सभी के लिए और बता देता हूँ, ये ख़ास तौर से महिलाएं करें या बच्चे करें, घर के लिए लाभ मिलेगा। बुधवार की शाम को हरे रंग की रंगोली अपने चौक में, आंगन में, जिसे हम आंगन चौक कहते हैं, या मेन दरवाजे पर, चाहे छोटी सी बनाएं, हरे रंग की, यानी कि हरे रंग का गुलाल, अबीर, जो भी रंगोली में हम यूज़ करते हैं, हरे रंग की रंगोली, या अपने पवित्र स्थान में जहाँ पूजा पाठ करते हैं उसके साइड में नीचे की तरफ हरे रंग की रंगोली बुधवार के दिन ज़रूर बनाएं। और यदि हरे रंग की रंगोली बनाते हैं तो इससे भी आपके घर में बरकत, हरियाली और आपकी राशि के रंग का प्रभाव आपके जीवन को पुलकित करेगा, बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। तो ये उपाय थे दिसंबर महीने के, मेरे दर्शक ज़रूर करें। देखो, ग्रहों का बदलाव सभी के ऊपर एक सा नहीं आता, कहीं शुभ होता तो कहीं अशुभ होता। तो भगवान करे ऊपर वाला की शक्ति सभी को शुभ आशीष दे, सभी के जीवन में कायाकल्प हो, सभी को लाभ मिले। ये दिसंबर महीने के उपाय थे, ज़रूर कीजिएगा। और इससे पहली दो राशि मेष और वृषभ अगर आपकी है या आपके किसी परिवार की है तो वो उपाय भी हम बता चुके हैं। बाकी बारह की बारह राशियों के उपाय जानने के लिए आप हमारे सब्सक्राइब करें जिन्होंने ना किया हो। हमारा जो चैनल है P R O F professor Dharmendra Sharma, उसे सब्सक्राइब कीजिएगा। समस्त और भी बहुत सारे उपाय हम प्रतिदिन एक विशेष अंक हमारा आता है, उसे सुनकर भी आप बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं। ये तो थी एक संक्षिप्त सी बातें। यदि आप विशेष तौर से अपनी जन्म पत्रिका का अध्ययन कराना चाहते हैं, भाई ये तो सार्वजनिक है सभी के लिए, आप विशेष तौर से अपनी जन्म पत्रिका का अध्ययन कराना चाहते हैं, ऐसी स्थिति में आप हमसे मिल सकते हैं। या हमारे वो दर्शक जो कहीं दूर दराज रहते हैं, दिल्ली आ पाना संभव नहीं है, विदेशों में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, ऐसी स्थिति में आप हमारे संस्थान से कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
ऑर्डर्स मेरे पास लगभग ना के बराबर थे। मेरी फैक्ट्री लग रहा था कि शायद मुझे बंद करनी पड़ेगी, कोई दूसरा बिजनेस करना पड़ेगा। मैंने नाम बहुत कमा लिया, लेकिन पैसा मेरे पास बिल्कुल नहीं। टीवी में एक छोटा सा मंत्र, अभी तंत्र मंत्र की बात हो रही थी, तांत्रिक मंत्र रहा होगा, मैं इतना अनुभवी नहीं हूँ, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ। मैंने उस मंत्र को पढ़ा, रविवार के दिन उन्होंने पढ़ने के लिए बताया था। मैंने मंत्र पढ़ा, भंवर वीर भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा। मैंने उन दानों को बिखेरा और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दोपहर के समय में ही मेरे पास फ़ोन आने लगे, ऑर्डर्स ऑर्डर्स। आज की तारीख में मैं इतना परेशान हूँ, इतने ऑर्डर्स हैं मेरे पास, लेकिन आज भी मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं उन ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता। अभी भी मुझे आपकी ही शरण चाहिए। ऑर्डर्स मेरे पास बहुत हैं।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्य।
शिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।